हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में आपको IPO में अप्लाई करना सिखाऊंगा। अगर आप एक बिगिनर्स हैं, आपको IPO में अप्लाई करना नहीं आता है, देन ये वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको Live IPO में अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको Groww एप्लीकेशन को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसके नीचे आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर IPO का ऑप्शन मिलेगा। आपको IPO वाले टैब पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने IPO खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ओपन नाउ में टू लिखा हुआ है, यानी कि दो IPO भी ओपन है, इसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे आप यहाँ पर रिसेंटली क्लोज्ड IPO को देख पाएंगे और इसके नीचे आपको अपकमिंग IPOs के लिस्ट देखने को मिलेगा। जो भी IPO अभी आने वाले हैं, अभी तक आए नहीं हैं, इनका नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये सारे IPO अभी आने वाले हैं, ये अभी अभी क्लोज हुआ है और ये दोनों ओपन है, यानी कि इसमें हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए उमा एक्सपोर्ट्स पर अप्लाई करके दिखाऊंगा। ये वीडियो किसी के लिए रिकमेंडेशन नहीं रहेगा, ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। तो उमा एक्सपोर्ट्स पर आपको क्लिक करना होगा। पहले तो अप्लाई करने से पहले आपको इसका डिटेल देखना पड़ेगा ना, तो डिटेल देखने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उमा एक्सपोर्ट का सारा डिटेल आपको यहाँ पर दिख जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना रहेगा आपका, 14,300 का, और इसका शेयर कितना रहेगा 220। यानी कि यहाँ पर देखिए, कोई भी IPO आप अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर आपको लॉट में खरीदना होता है। जैसे हम लोग निफ्टी में ऑप्शन चेन में ट्रेडिंग करते हैं तो एक लॉट खरीदते हैं, 50 क्वांटिटी खरीदना पड़ता है निफ्टी के अंदर। तो उसी तरह यहाँ पर एक लॉट में 220 क्वांटिटी रहेगा, तो मिनिमम आपको 220 खरीदना ही होगा, ठीक है। तो 14,300 तक आपका इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हो जाएगा। तो यहाँ पर IPO का डिटेल देखेंगे, कब से कब तक IPO में अप्लाई कर सकते हैं। तो 28 मार्च 2022 से 30 मार्च 2022 तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बिडिंग डेट्स है ये। इसके अलावा यहाँ पर 14,300 का इन्वेस्टमेंट रहेगा आपका मिनिमम, और यहाँ पर पैंसठ रुपए से अड़सठ रुपए के बीच में आपका प्राइस रेंज रहेगा, यानी कि आप पैंसठ में भी खरीद सकते हैं, अड़सठ में भी खरीद सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ओवर सब्सक्राइब हो जाने की वजह से आपको अड़सठ रुपए ही लगाना पड़ेगा। कट ऑफ प्राइस पर खरीदेंगे तभी आपको मिल पाएगा, नीचे वाले को IPO बहुत मुश्किल रहता है मिल पाना, ठीक है। तो आप मान सकते हैं कि अड़सठ रुपए में आप खरीदेंगे। यहाँ पर देखिए लॉट साइज है, ठीक है। तो इसका एक लॉट का कितना साइज है, 220 क्वांटिटी है। एक लॉट खरीदेंगे 220, दो लॉट खरीदेंगे आपको 440 खरीदना पड़ेगा, ठीक है। 60 करोड़ का इशू साइज है इसका। और इसका IPO का डॉक्यूमेंट आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके कंपनी के बारे में पूरा डिटेल आपको वहां पर मिल जाएगा। सब्सक्रिप्शन रेट आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर कितना कितना सब्सक्राइब किया गया है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी के बारे में और पूरी डिटेल, फंडामेंटल्स आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। फाउंडेशन इस कब हुआ है, 1988 में फाउंड हुआ है, ठीक है, स्टार्ट हुआ है ये कंपनी। मैनेजर डायरेक्टर कौन है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर रीड मोर पर क्लिक करके इस कंपनी के बारे में पूरा डिटेल चेक कर सकते हैं। इसके बाद इस कंपनी में क्या क्या स्ट्रेंथ है और क्या क्या रिस्क है, यानी कि जो भी पॉजिटिव पॉइंट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी क्लियरली, और जो भी नेगेटिव पॉइंट रहेगा वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आप फंडामेंटल्स भी चेक कर सकते हैं कि रेवेन्यू किस तरह से जनरेट कर रहा है। दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस में तीन सौ उनतीस करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ है, 2020 में 810 करोड़ का, 2021 में सात सौ बावन का करोड़ का यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट हुआ है। इसके अलावा प्रॉफिट में आ जाएंगे तो आप यहाँ पर प्रॉफिट देख सकते हैं किस तरह से इस कंपनी की ग्रोथ है 2019, 20 और 21 में। टोटल एसेट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं इस कंपनी का कि कितना कितना एसेट्स यहाँ पर किस किस साल में है। यहाँ पर टॉप आईपीओस के जो भी क्वेश्चन एंड आंसर हैं कि what is the issue size of U M A exports IPO, तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको यहीं पर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सारे जो भी फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस रहते हैं, जो भी आपके में डाउट आता है वो शायद आपको यहाँ पर मिल जाएगा और उसका आंसर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको अप्लाई करना है तो अप्लाई फॉर IPO पर यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं, या फिर बैक कर लेता हूँ और यहाँ से भी आप लोग अप्लाई पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अप्लाई करके देखते हैं लाइव। यहाँ पर अप्लाई पर मैंने क्लिक किया। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं लॉट साइज, एक लॉट अगर खरीदेंगे 220 क्वांटिटी खरीदना होगा, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया दो लॉट अगर खरीदेंगे तो 440 खरीदना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो इस तरह से आपको लॉट में खरीदना होता है। तो हम लोग यहाँ पर एक लॉट ही लगा करके देखेंगे और बिड प्राइस कितना रखेंगे, कट ऑफ। अगर आप यहाँ पर कट ऑफ में नहीं रखेंगे तो पैंसठ तक आप इसको रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग कट ऑफ प्राइस पर ही लेंगे क्योंकि ये मिलना मुश्किल है, ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इतना जो अमाउंट दिख रहा है ये अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में होना चाहिए। तो यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना यूपीआई आईडी डाल देना है, जिस भी यूपीआई आईडी से आप पेमेंट करना चाहते हैं, और इसके बाद अप्लाई फॉर IPO पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं IPO रिक्वेस्टेड हो चुका है उमा एक्सपोर्ट्स का। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अमाउंट टू बी ब्लॉक्ड कितना हो गया, अमाउंट ब्लॉक होगा कितना, चौदह हजार नौ सौ साठ रुपए, ठीक है। तो मैक्सिमम हम लोगों ने अमाउंट यहाँ पर ब्लॉक कर लिया है। अब यहाँ पर बीट डिटेल आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं अपना बीट डिटेल, ठीक है। तो यहाँ पर फोन पे के थ्रू मैं यहाँ पर पेमेंट करना चाहता हूँ तो फोन पे में मुझे पे करना होगा, ठीक है। आप चाहें तो अभी भी कैंसिल कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को, तो मैं यहाँ पर कैंसिल नहीं करूंगा, इसको सक्सेसफुली अप्लाई करूंगा, ठीक है। तो स्टेटस भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि क्या स्टेटस है हमारा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं अप्रूवल रिक्वेस्ट के लिए है यहाँ पर फोन पे में, तो फोन पे में जा करके मुझे ये पेमेंट करना होगा तभी ये अप्रूव हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फोन पे में अप्रूव अप्रूव कर देता हूँ इसको जा करके।
फ़ोन पे ओपन करने के बाद देखते हैं यहाँ पर क्या क्या अप्रूवल के लिए आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोन पे में मुझे चौदह हज़ार नौ सौ साठ रुपये पे करने के लिए बोल रहा है। तो आप यहाँ पर व्यू डिटेल पर क्लिक करके डिटेल भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो व्यू डिटेल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं उमा एक्सपोर्ट्स लिमिटेड की तरफ से ये रिक्वेस्ट सेंड किया गया है, इतना अमाउंट है। तो अब हम लोग यहाँ पर सेट अप ऑटो पे पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर अपना यूपीआई पिन इंटर कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना यूपीआई पिन इंटर कर लेता हूँ। यूपीआई पिन डालने के बाद आपको सिंपली राइट पर क्लिक कर देना है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑटो पे सेट सक्सेसफुली हो गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं डन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपका ऑटो पे हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं क्या हाल है यहाँ पर स्टेटस चेक करके। तो दोस्तों अभी हमने फ़ोन पे से अप्रूवल कर लिया है पेमेंट के लिए। तो यहाँ पर अब मैं रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ स्टेटस। तो स्टेटस पर क्लिक करूंगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है। यहाँ पर आप उसकी डिटेल देख सकते हैं पूरी। यहाँ पर स्टेटस में आप देखेंगे तो सारे स्टेप्स कंप्लीट हो चुके हैं, केवल IPO अलॉटमेंट होना बाकी है। तो ये अगर IPO अलॉटमेंट हो जाता है आपको तो वो जो पैसा आपके बैंक अकाउंट में होल्ड पड़ा है वो पैसा यहाँ पर आ जाएगा, IPO में अप्लाई हो जाएगा और पैसा यहाँ पर आ जाएगा और उस शेयर को आप सेल करके उस पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपको IPO अलॉट नहीं होता है तो वो पैसा रिलीज हो जाएगा जो ब्लॉक पड़ा हुआ है आपके बैंक अकाउंट में। तो अभी आपके बैंक अकाउंट में से नहीं कटे हैं, अभी आपके बैंक अकाउंट में ही पैसे हैं, लेकिन उसका यूज आप नहीं कर सकते हैं। आप उसका यूज तब कर सकते हैं जब आपको IPO अलॉट नहीं हो पाएगा, ठीक है। अगर IPO अलॉट हो जाएगा तो वहां से पैसे कट करके यहाँ पर आ जाएंगे और IPO में लग जाएंगे और उस शेयर्स को आप बेच करके फिर उस पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।